Hello parents and welcome back to my channel. बच्चों का टीथिंग प्रोसेस एक नेचुरल प्रोसेस है। नेचुरली बच्चों का दांत आता है और एक एज के बाद नेचुरली बच्चों का milk teeth जो है वो गिरता है और वहाँ पे परमानेंट दांत आता है, और ये भी एक नेचुरल प्रोसेस है। आपको इसके लिए अलग से कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही चिंता करने की ज़रूरत है। बट ये जो मिल्क टूथ है वो कब से गिरता है और जब हिलता है दांत तब आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये सब कुछ आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो को पूरा देखिएगा, पसंद आने पर लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को SBSTRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो यूजुअली आफ्टर सिक्स ईयर या सेवन ईयर्स के बाद बच्चों का milk teeth जो है वो गिरता है, और अगर बहुत अर्ली एज में भी गिरे तो आफ्टर फोर ईयर बच्चों का milk teeth गिर सकता है। जैसा कि हर एक बच्चे का दांत आने का टाइम अलग-अलग होते हैं, एक ही टाइम पे, अ, बच्चों का दांत आए ऐसा नहीं है, अलग-अलग एज में बच्चों का दांत आता है। ठीक वैसे ही बच्चों का दांत गिरने का जो एज है वो भी अलग-अलग होते हैं। हर एक बच्चे का दांत एक ही समय पे गिरे या एक ही एज में गिरे ऐसा नहीं है। बट हाँ, यूजुअली आफ्टर सिक्स ईयर या सेवन ईयर्स के बाद बच्चों का milk teeth हिलता है और गिरता है और वहाँ पे परमानेंट दांत आता है। और अगर बहुत ही अर्ली एज में गिरे तो भी चार साल के बाद ही बच्चों का milk teeth जो है वो गिरता है और वहाँ पे परमानेंट दांत आते हैं। तो इसके लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि अरे उसके बेबी का तो दांत हिल रहा है, गिर भी रहा है, मेरे बेबी का क्यों नहीं हो रहा है, या मेरे बेबी का इतनी जल्दी कैसे दांत हिल रहा है और गिर रहा है। हर एक बच्चे अलग-अलग होते हैं, तो बच्चों का दांत आने का टाइम और ब-, दांत गिरने का टाइम वो भी अलग-अलग होते हैं। बट यूजुअली यही एज होता है बच्चों का दांत आने का और गिरने का। आफ्टर सिक्स और सेवन ईयर्स के बाद बच्चों का दांत हिलता है और गिरता है, और अगर बहुत अर्ली एज में हो तो आफ्टर फोर इयर्स बच्चों का दांत हिलता है और गिरता है और वहाँ पे परमानेंट दांत आते हैं। यूजुअली बच्चों का बीस दांत होते हैं जिन्हें primary teeth बोला जाता है, और ये दांत ही धीरे-धीरे गिरता है जैसे-जैसे बच्चों का एज बढ़ता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि बच्चों का दांत एक ही एज में एक साथ गिर जाएगा, ऐसा नहीं है। धीरे-धीरे जैसे-जैसे बच्चों का एज बढ़ता है वैसे-वैसे एक-एक करके दांत हिलता है और गिरता है। यूजुअली बच्चों का फ्रंट का जो दांत है वही पहले गिरता है, क्योंकि, अ, फ्रंट का दांत पहले आता है बच्चों का। जब दांत निकलता है तो फ्रंट के दांत ही पहले निकलते हैं, तो वही फ्रंट के दांत ही पहले हिलते हैं और गिरते हैं, और वही फ्रंट के दांत पहले निकलते भी हैं। तो फ्रंट के जो दांत हैं वही पहले गिरते हैं और उसके बाद धीरे-धीरे जैसे बच्चों का एज बढ़ता है वैसे वैसे बच्चों का दांत हिलता है और गिरता है और वहाँ पे परमानेंट दांत भी आते हैं। तो ये जो दांत आना, उसके बाद एक एज के बाद दांत का हिलना, गिर जाना, वहाँ पे परमानेंट दांत आना, ये सब कुछ नेचुरल प्रोसेस है। आपको अलग से कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही चिंतित होने की ज़रूरत है। बट हाँ, आपको कुछ बातों का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए और वो क्या है वही मैं आगे आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ।
पहले तो अगर आपका बच्चा हिले हुए दांत से टंग के साथ खेल रहा है तो उसको खेलने दीजिए। मतलब बच्चे ऐसा करते हैं, जब दांत हिलते हैं ना तो टंग से धक्का लगाते हैं, टंग से उसको और ज़्यादा हिलाते हैं और उसके साथ खेलते हैं। तो कुछ पेरेंट्स ऐसे हैं जो इस चीज़ से मना करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर वहाँ पे ज़्यादा टंग लगाएगा तो वहाँ पे शायद परमानेंट दांत नहीं आएगा। बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपका बच्चा टंग के साथ खेल रहा है उस हिले हुए दांत के साथ तो उसको खेलने दीजिए, वहाँ पे परमानेंट दांत आएगा। इस बात को लेके आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। बच्चा जितना उस हिले हुए दांत में टंग लगाएगा, जितना उस दांत को हिलाएगा, वो दांत उतनी ही जल्दी गिर जाएगा और वहाँ पे परमानेंट दांत भी आ जाएगा। तो अगर आपका बच्चा टंग से खेल रहा है उस हिले हुए दांत के साथ तो उसको बिल्कुल भी मत डांटिए, उसको खेलने दीजिए ना, वहाँ पे ज़रूर नया दांत आ जाएगा। उसके लिए भी तो एक नई चीज़ है, उसका खुद का दांत हिल रहा है, वो दांत गिरेगा, वहाँ पे नया दांत आएगा, तो उसको भी थोड़ा सा एक्साइटमेंट हो रहा है, तो उसको खेलने दीजिए अगर वो खेल रहा है। दूसरा जिस बात का आपको बहुत ध्यान रखना है वो ये है कि कभी-कभी क्या होता है कि बच्चों का पूरा दांत उठ चुका है, मतलब एक दांत हिल रहा था और पूरा दांत ही उठ चुका है, बस थोड़ा सा लगा हुआ है एक दांत का। और कुछ पेरेंट्स क्या करते हैं कि उस जगह पे थोड़ा सा लगा हुआ है तो उसको खींच देते हैं या पुल कर देते हैं, जिससे कि वो दांत निकल आता है। बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। जैसे नेचुरली वो पूरा दांत आया है बाहर, ठीक वैसे ही ज़रा सा जो लगा हुआ है वो भी निकल जाएगा। आपको खींचने की या पुल करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप पुल करेंगे तो गम के जो टिश्यू है उसके ऊपर खराब असर पड़ सकता है, तो इसीलिए आपको बिल्कुल भी खींचातानी नहीं करना है। ज़रा सा लगा हुआ है, जैसे नेचुरली पूरा उठ चुका है ठीक वैसे ही वो भी उठ जाएगा। आपको खींचातानी बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। ज़रा सा तो लगा हुआ है, रहने दीजिए, वो अपने आप ही निकल आएगा। और अगर आपका बच्चा बोले कि उसको पेन हो रहा है दांत में, वैसे तो यूजुअली दांत गिरते वक्त पेन नहीं होता है गम में या दांत में, बट फिर भी अगर आपका बच्चा बोले कि उसको गम में पेन हो रहा है, दांत जो दांत हिल रहा है उस गम में, तो आप उसको कोल्ड वाटर से मसाज दे सकते हैं। मतलब ठंडे पानी में आप एक कपड़े को डुबो लीजिए, उस कपड़े को फिर निचोड़ लीजिए और उसको अपने फिंगर में अच्छे से रैप कर लीजिए और उस फिंगर से, ठंडे फिंगर से आपको बच्चे के जिस गम में पेन हो रहा है, जो दांत हिल रहा है, वहाँ पे आप हल्के हाथों से मसाज दे सकते हैं या थोड़ा बहुत प्रेशर दे के भी मसाज दे सकते हैं ताकि वो दांत निकल आए और बच्चों का जो पेन है गम में वो भी चला जाए। वैसे तो यूजुअली दांत गिरते वक्त गम में या दांत में किसी भी तरह का पेन नहीं होता है, बट फिर भी अगर आपका बच्चा बोले कि उसको पेन हो रहा है तो आप ठंडे पानी से मसाज दे सकते हैं। और हाँ, बच्चों का दांत गिर जाने के बाद, मतलब एक दांत हिल रहा था वो गिर गया है, तो उसके बाद बच्चे को मुंह धोने के लिए ज़रूर बोलिए ताकि थोड़ा बहुत अगर ब्लड निकल गया है तो वो ब्लड जो है वो साफ़ हो जाए। बच्चे को थोड़ा सा मुंह में पानी दे के अच्छे से मुंह धोने के लिए ज़रूर बोलिए दांत गिर जाने के बाद, जो कि बहुत ज़रूरी है।
और अगर बच्चे का दांत हिल रहा है और वो दांत गिर भी नहीं रहा है और वहाँ पे परमानेंट जो दांत है वो भी निकल गया है, बट वो जो हिल रहा है दांत वो किसी भी तरह से नहीं निकल रहा है, तो नेचुरली आप कुछ चीज़ें अपना के उस दांत को रिमूव कर सकते हैं, सेफली रिमूव कर सकते हैं। और वो क्या है चलिए जान लेते हैं। पहले तो आप बच्चे को बोल सकते हैं कि वो टंग से उस हिले हुए दांत को धक्का दे, जो मैंने पहले ही कहा। बच्चे का अगर दांत हिलने लग जाएगा ना तो बच्चा पहला काम वही करता है, वो अपने टांग से उस दांत के साथ खेलने लग जाता है। तो अगर बच्चा उस दांत को धक्का देगा, उस दांत के साथ खेलेगा, तो वो दांत अपने आप ही गिर जाएगा। सेकेंडली आप क्या कर सकते हैं, बच्चे को कुछ क्रंची चीज़ें, क्रंची फूड दे सकते हैं च्यू करने के लिए, जैसे कि आप एप्पल, कैरेट, ये सब कुछ बच्चे को च्यू करने के लिए दे सकते हैं। च्यू करने से वो जो हिला हुआ दांत है वो नेचुरली और सेफली रिमूव हो सकता है। या तो फिर आप बच्चे को गर्म पानी में सॉल्ट डाल के माउथ वॉश करने के लिए भी दे सकते हैं। इस पानी से क्या होता है कि बच्चे का जो गम है वो ईज़ हो जाता है और जो दांत हिल रहा था वो गिरने में भी हेल्प हो जाता है। तो आप बच्चे को सिंपली गर्म पानी में आपको सॉल्ट मिलाना है और उस सॉल्ट वाले पानी से बच्चे को आपको माउथ वॉश करने के लिए बोलना है। तो ऐसा करने से भी बच्चे का जो दांत हिल रहा था वो ईजिली रिमूव हो सकता है। And a loose teeth can be successfully removed using dental floss. So floss use कर सकते हैं ताकि दांत रिमूव हो जाए सेफली। या तो फिर एक और सिंपल वे है, आप एक सॉफ्ट ब्रश से बच्चे को ब्रश करा सकते हैं। या तो फिर आप बच्चे को दे दीजिए, उस ब्रश से बच्चा खुद ब खुद ब्रश करेगा। बच्चे को बस बोलिए कि जो दांत हिल रहा है उस दांत के आसपास अच्छे से ब्रश करें ताकि वो दांत इजीली रिमूव हो जाए नेचुरली, आपको खींचातानी ना करनी पड़े। या तो फिर आप बच्चे को एक पका हुआ केला खाने के लिए बोल सकते हैं, राइप बनाना। पका हुआ केला जो है वो बहुत हेल्प करता है हिले हुए दांत को निकलने में। आप बच्चे को बोलिए कि जो दांत हिल रहा है उसी दांत से उस केले को वो कट करे और उसी दांत से उस केले को वो च्यू करे। ऐसा करने से जो दांत हिल रहा था वो इजीली रिमूव हो सकता है। और अगर इन सब बातों से कुछ फ़र्क ना पड़े तो ऑब्वियसली आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पे एक परमानेंट दांत आ चुका है तो वो हिला हुआ दांत निकलना ज़रूरी है, तो आप डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कीजिए। एक और सवाल जो कि बहुत कॉमन है, बहुत सारे पेरेंट्स पूछते भी हैं कि अगर कोई दांत बच्चा स्वालो कर ले, मतलब बच्चा शायद कुछ खा रहा था, कोई दांत हिल रहा था और बच्चे के पेट में वो दांत चला गया है, तो क्या कोई प्रॉब्लम होगी? तो मैं यहाँ पे बता दूँ कि कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जो दांत है वो पॉटी के साथ निकल जाएगा, तो उसमें कोई चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। वो दांत अपने आप ही बॉडी से निकल जाएगा, आपको चिंता करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। सो, ये थे कुछ सिंपल सी बातें जो जान लेना ज़रूरी था। जब बच्चों का दांत गिरता है, वहाँ पे परमानेंट दांत आते हैं, तो इन बातों का आपको ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। तो I am sure कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, मेरे चैनल को SBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स तक पहुँचाइएगा। Thank you for watching.